So guys अगर आप online market से एक अच्छा सा Nick Band खरीदना चाते हैं तो ये वीडियो देख लेना मैं guarantee देता हूँ आपके लिए ये वीडियो बहुत ही useful होगी क्योंकि guys आज हमारे पास है Petron की तरफ से आने वाला Petron का ये Nick Band आज किस वीडियो में करूँगा इसी Nick Band की unboxing and मैं आप लोगों को बताऊंगा क्या कुछ खास फीचर देखने को मिलता है हमें इस Nick Band में and आपको ये लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए सब कुछ जानने को मिलेगा इस चोटे से वीडियो में तो चली गई इस कमाल की वीडियो को सुरू करते हैं ओके इस यह रहा निकबेंड का बॉक्स यहां पर आप लोग देख सकते हैं पेट्रोन कंपनी की ब्रेंडिंग की गई है और इसका जो नाम है वो काफी बड़ा है गाईस इन ट्विन्स, इलाइट, स्टोरियो, साउंड, वारलेस निकबेंड इस निकबेंड का नाम यह काफी लंबा चोड़ा नाम दिया है कंपनी वालों ने पीछे की साइड यहां पर हमें कुछ फीचर्स देखने को मिल जाते हैं मैं वीडियो में आगे आप लोगों को बताऊंगा इस निकबेंड के सारे फीचर्स के बारे में सबसे पहले चलिए इसे अंबॉक्स करते हैं सो गाइस बॉक्स ओपन करते हैं अंडर हमें एक ब्लेक कलर का और बॉक्स देखने को मिलता है and यहां पे हमें अपना पेट्रॉन का निकबेंड देखने को मिल जाता है इसे बाहर की तरफ निकाल लेते है and इसी के साथ गाइस हमें बॉक्स के अंदर कुछ एकसेसरिस देखने को मिल जाते है यहां पे हमें एक USB केबल देखने को मिल जाता है So, यहां से यह कुछ इस तरह से बाहर निकल जाएगा And guys, आप लोग देख सकते हैं, काफी अच्छा हमें निक बैंड देखने को मिल जाता है और इसी के साथ जो इस निक बैंड में हमें बिल्ड कॉलिटी देखने को मिलती है यहीं पर इस निक बैंड में जो हमें डिजाइन देखने को मिलता है, वो काफी सांदार डिजाइन किया गया है काफी अच्छा लुक देखने को मिलता है इस निक बैंड में And इसी के साथ बात कर इसके बैंड के कॉलिटी के बारे में guys तो इसके जो band की quality है वो काफी अच्छा material यूज़ किया गया है काफी अच्छे quality का हमें band यहाँ पे देखने को मिल जा रहा है इसे हम मोड भी सकते हैं तो guys इससे आपको पता चल जाएगा कि इसकी band की quality कैसी है इसी के साथ guys यहाँ पे हमें कुछ controls देखने को मिल जाते हैं आपको बताने की जरूरत नहीं है कि इन control का क्या use है इसी के साथ guys यहाँ पे हमें एक charging point देखने को मिल जाता है इस Nick Band में यहाँ पे जो हमें wire की quality देखने को मिलती है इसकी wire की quality भी काफी अच्छा है so guys यह रहा इसका drums काफी अच्छा design किया गया है drums को भी and इस drums के अंदर guys हमें 10 mm dynamic speaker size देखने को मिलता है जो कि काफी तगड़ा आवाज करता है so guys अब बात करतें इस Nick Band के कुछ additional features के बारे में तो आप लोग यह drums देख रहे हैं इस drums के अंदर magnet यूज किया गया है but यहाँ पर जो magnet यूज किया गया है वो काफी big magnet यूज किया गया है यहाँ पर अगर थोड़ा strong magnet यूज करते तो इसकी sound quality और भी ज्यादा अच्छी होती and इसके साथ बात करें इसके range के बारे में तो अगर आप open smith कहीं खुली जगह में अगर आप इस nick band को यूज करते हो तो 10 meter का आपको range बड़े असानी से मिल जाने वाला इस nick band में 10 meter range में आप बड़े असानी से इस nick band को यूज कर सकते हो अब यहीं पर बात करते हैं इस nick band के backup के बारे में so इस nick band के अंदर guys 180 mh की battery को inbuilt किया गया है जो कि काफी अच्छा है normally सभी nick band में हमें अच्छा battery capacity देखने को मिलता है तो इस nick band में भी 180 mh की battery capacity है जो कि काफी अच्छी है and guys यहाँ पर जो इसका backup है अगर आप इसे 2 घंटे चार्ज करते हो इसका जो charging time है वो है 2 घंटे अगर आप इसे 2 घंटे चार्ज कर देते हो तो आपको यह 8 से 9 घंटे का backup बड़े असानी से दे देने वाला है अब यहाँ पर बात करते हैं सबसे main important topic की कि इसकी sound quality हमें कैसी देखने को मिलती है इस nick band में तो चलिए मैं आपके सामने test करता हूँ उसकी sound quality करती एंड मैं आप लोगों को बताता हूँ कि स्निक बेंड के अंदर हमें कैसी sound quality देखने को मिलती है ओके सुगाइज मैंने से connect कर लिए अपने mobile से जिस mobile से में shoot कर रहा था है मैंने अपना माइक निकाल दिया है इसमें गाना बज़ रहा है song play किया है आप लोग सुन सकते हैं सुगाइज अब बात करते हैं sound quality के बारे में तो चलिए टेस्ट करते हैं इसकी sound quality एंड मैं आपको बताता हूँ कि इसके अंदर हमें sound quality कैसा देखने को मिलता है सुगाइज यहां पर मैंने इस निक बेंड की sound quality को टेस्ट किया एंड sound quality को टेस्ट करने के बात गाइज में यहां पी एक ही वर्ड बोलूंगा एक्सिलेंट काफी अच्छा base quality एंड sound quality हमें देखने को मिलता इस निक बेंड में यकीन मानो काफी बैटरिन sound quality एंड बेस कॉलिटी है इतना गारांटी दे सकता हूँ कि अगर आप इसे खरीदोगे तो आपको यहां पर कोई भी problem sound quality एंड बेस कॉलिटी से बिलकुल नहीं ह खरीज सकते हूँ उम्मीद करता हूँ आपको छोड़ी से वीडियो पसंद आई पसंद आई तो प्लीज आपको लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा मैं आप लोगों से मिलता हूँ नेक्ट्ट वीडियो में इस वीडियो में इतना ही